काम ऐसा करो कि नाम हो जाए, या फिर नाम ऐसा करो कि आपका नाम सुनते ही काम हो जाए। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट एंड दोस्त डॉक्टर वाई राखी। आपका स्वागत है माता रानी मेरे और आपके इस यूट्यूब चैनल पर। आप सोच रहे होंगे कि मेरी बोलती क्यों बंद हो गई? अरे क्योंकि आज मौनी अमावस्या है। अपनी इस वीडियो में मैं आपसे मौनी अमावस्या के बारे में बात करने वाली हूँ। ओहो, माघ के महीने में आने वाली ये मौनी अमावस्या अपने आप में बेहद खास अमावस्या है और इस बार 21 जनवरी शनिवार वाले दिन। खासियत तो ये है कि ये अमावस्या है, दूसरी खासियत ये है कि ये माघ मास के महीने की मौनी अमावस्या है जिसमें थोड़ी देर मौन रहा जाता है। उसके ऊपर सोने पे सुहागा पता है क्या है कि ये शनिवार वाले दिन है। चाहिए आज आपको एक लाठी लेनी है, एक बांस का बड़ा सा टोकरा लेना है, उसमें थोड़ा थोड़ा सा सामान, थोड़ा दाल, थोड़ी चावल, थोड़ी चीनी, थोड़ा तेल, थोड़ा घी, थोड़ा जो है गुड़, थोड़ा नमक, ये सब चीज़ें लेकर इसको एक बांस में रखकर, एक थोड़ी टॉर्च, थोड़ी छतरी एक एक रखकर और उस बांस के बड़े से टोकरे को एक काले कपड़े से ढककर लाठी के साथ किसी बुजुर्ग व्यक्ति को, पुरुष को, गरीब को दान कर देना चाहिए। इसे कहते हैं यम का दान। तो यम आपके मरने के बाद याद रखेंगे कि जीते जी धरती पर कम से कम एक बार ही सही साल में तू मेरे लिए दान तो करता था। आज अपने घर के बाहर दक्षिण की तरफ दिए जरूर जलाएं। अपने पितरों को सफेद फूलों की माला अर्पण करें। अपने पितरों की खाने की फेवरेट चीजें आज दान जरूर करें। अपने पितरों को प्रणाम जरूर करें। 21 जनवरी 2023 को मौनी अमावस्या है, दिन है शनिवार का। पीपल के पेड़ की सफाई करें, पीपल के पेड़ की पूजा करें, पीपल के पेड़ पे झंडे लगाएं, पीपल के पेड़ की परिक्रमा करें, मीठा जल जरूर चढ़ाएं, सरसों के तेल का दीपक जलाएं, काले तिल जरूर चढ़ाएं, मिठाई चढ़ाएं, जितनी हो सके उतनी परिक्रमा करें, शंकर भगवान की पूजा जरूर करें और आप 108 सिक्के पीपल के पेड़ पर रखकर जरूर आएं, पान के पत्ते पर सिंदूर रखकर आएं। आज रात माँ लक्ष्मी की पूजा जरूर करें, विष्णु जी के मंत्रों का जाप करें, क्योंकि आप ये नहीं भूल सकते कि दिवाली भी अमावस की रात पर होती है और लक्ष्मी की विशेष पूजा हम दिवाली की रात को करते हैं। क्या काम जरूर करें। अमावस पर कहते हैं ब्रह्मा जी ने इसी दिन सृष्टि की रचना करनी शुरू की थी, वो दिन मौनी अमावस्या थी। साल का सबसे बड़ा गंगा स्नान का दिन भी यही माना जाता है। माघ के महीने में विष्णु की पूजा, विष्णु के मंत्र जाप करना, ओम नमो भगवते वासुदेवा का जाप करना, रात भर ओम ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चा का मंत्र जाप करना बहुत लाभदायक रहेगा। थोड़ी देर मौन रहना और अपने आप से मेडिटेशन, आत्म आत्मचिंतन करना, अपने आप से बात करना, सोना, चांदी, तांबा, पीतल, लोहा दान जरूर करें आप, और ना हो सके तो मिट्टी के बर्तन में सरसों का तेल भरकर आज दान करना बेहद उत्तम रहेगा।